Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज के वीडियो में हम laddu gopal जी के लिए पोशाक बनाएंगे। ये हमने वुलन पोशाक बनाई है। हमने इसे ना क्रोशिया का यूज़ करके बनाया है और ना ही हमने बुनाई करके इसे बनाया है। ये देखिए, हमने बस हाथों का यूज़ करके इसे बहुत ही सिंपल वे में बनाया है, जिससे आप सभी इसे बहुत ईजिली बना सकें। सो फ्रेंड्स, इस तरह की मैंने और भी पोशाक बना के अपने चैनल पे अपलोड की हुई है, जिसमें मैंने ना ही क्रोशिया का यूज़ किया है और ना ही सिलाई का यूज़ किया है। तो मैं दोनों वीडियो एंड स्क्रीन पे दे दूंगी, आप ज़रूर देख। जब आप पूरी वीडियो देख लेंगे तो आपको लास्ट में वो दोनों वीडियो मिल जाएंगी, आप देख सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आप इस तरह की पोशाक परचेज़ करना चाहते हैं तो आपको मेरा व्हाट्सअप नंबर स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आप वहां पे कॉन्टैक्ट करके ड्रेस परचेज़ कर सकते हैं। और गाइस, अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla 50, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बनाते हैं गोपाल जी के लिए ब्यूटीफुल सी पोशाक। ये देखिए गाइस, सबसे पहले हमें बुकरम के ऊपर डायमीटर कट करना होगा। तो हमने यहाँ पे 7 इंच का डायमीटर कट किया है। ये हम एक नंबर के कान्हा जी की पोशाक बना रहे हैं। वैसे तो विंटर ड्रेसेस छोटी बनती हैं, तो आप चाहें तो डायमीटर कम भी कर सकते हैं। डायमीटर कट करना मैंने पहले भी अपनी काफ़ी सारी वीडियो में बताया है, तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक करके किसी भी साइज़ का डायमीटर कट कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम इसे ऐसे फोल्ड करेंगे, एक बार और फोल्ड करेंगे। यहाँ पे हमें कमर कट करनी है। ये देखिए, हमने छोटी सी कमर कट कर ली। अब हमें इसे यहाँ से कट करके अलग कर देना है। ये हमने अलग कर दिया। अब हमने यहाँ पे ये वाइट कलर में ऊन लिया है, ये हमने डबल करके लिया है क्योंकि ये बहुत ही पतला था। ये देखिए, अब हम क्या करेंगे, इस ऊन को इस बुकरम के ऊपर लपेटेंगे। आप यहाँ पे थोड़ी सी अच्छी क्वालिटी का बुकरम लें। ये देखिए, हमें अपने हल्के हाथों का यूज़ करना है। अगर हम बहुत टाइट करके लपेटेंगे तो ये बीच से मुड़ जाएगा, फिर हमारी ड्रेस की फिनिशिंग अच्छी नहीं आएगी। पहले हम यहाँ बीच से स्टार्ट करते हैं, जिससे हमें इजी हो। एक बार ये फंस जाए यहाँ पे तो करना आसान हो जाएगा। ये देखिए, अब ये लग चुका है। अब हम बहुत हल्के हाथों से इसे कवर करेंगे। ये बहुत ही ईजिली हो जाएगा। बस हमें ध्यान देना है कि हमें अपने हाथ को बहुत टाइट नहीं करना है, एकदम हल्के हाथ से काम करेंगे। तो चलिए हम इसे पूरा कवर कर लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए गाइस, हमने इसके ऊपर लपेट दिया है। हमने बहुत ही हल्के हाथ से लपेटा है, इसलिए इसमें सिकन नहीं आई है। अगर आप बहुत टाइट हाथ से लपेटेंगे तो ये देखिए ऐसे करके हो जाएगा, तो हमें ऐसा नहीं चाहिए। अब हम क्या करेंगे, हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। तो हमें देखिए कहाँ से सिलाई लगानी है, यहाँ से ये पूरे राउंड पे सिलाई लगानी है और यहाँ ऊपर से सिलाई लगानी है, जिससे हमारा धागा यहीं पे सेट हो जाए। तो चलिए हम एक सिलाई लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए गाइस, हमने यहाँ पे इसके ऊपर सिलाई लगा ली। अब ये हमारा यहीं पे सेट हो गया है, इधर उधर नहीं होगा। हमें क्या करना है, अब ये देखिए, ये हमने बटरफ्लाई बनाई हुई है, हम इसके ऊपर लगाएंगे। यहाँ पे मैंने देखिए कुछ दूसरे कलर में बनाई थी, तो ये फिर मुझे दोनों एक साथ अच्छी नहीं लग रही है, या आप ये वाली यूज़ कर लें या आप ये वाली, मतलब अगर आप एक कलर की यूज़ करते हैं तो बहुत सुंदर लगेगी, इसलिए मैं यहाँ पे एक ही कलर की यूज़ करने वाली हूँ। और आपको ध्यान देना है कि हमें बहुत पास पास नहीं बटरफ्लाई लगानी है, जिससे ये पता चले कि हाँ ये बटरफ्लाई है। अगर हम बहुत पास लगा देंगे तो लगेगा ही नहीं कि हम बटरफ्लाई लगा रहे हैं इस पर। तो आपको इस चीज़ का ध्यान देना है। ये देखिए चार हमने बना ली है, हमें एक की और ज़रूरत है, तो चलिए हम एक आपके सामने बनाते हैं। ये हमने यहाँ पे ऊन ले लिया पिंक कलर का और ये हमने ग्रीन कलर का ले लिया। ये मेरे पास बचा हुआ ऊन था, जो मैंने अभी ब्लू और येलो में आपको दिखाया है, वो भी मेरे पास बचा हुआ ही ऊन था, तो हम इसकी हेल्प से ही बनाएंगे। और देखिए हमें ऊन के अलावा ये तार चाहिए, प्लस मोती चाहिए, और हमें ऐसा कुछ भी चाहिए जिससे हम यहाँ बीच में इसे डेकोरेट कर सकें। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसे देखिए तीन उंगली में एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, टोटल पंद्रह बार हमने इसे लपेटा है। अब हम क्या करेंगे, इसे कट कर देंगे। अब इसे लेंगे तो ये वाला देखिए, ये वाला वूल जो था वो मेरा डबल था और ये सिंगल है, तो इसे डबल है, मैंने पंद्रह बार लपेटा तो ये टोटल तीस राउंड हो गया है। तो इसे मैं यहाँ पे बीस राउंड लपेटूंगी और इसे हमें देखिए दो उंगली में लपेटना है, एक दो
तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह सत्रह अठारह उन्नीस बीस। हमने इसे देखिए बीस बार लपेट लिया। अब इसे भी हम कट कर देते हैं।
ये हो गया और ये हो गया। दोनों को हमें ऐसे इकट्ठा करके लेना है, ये देखिए ऐसे। और उसके बाद हमने यहाँ पे ये गोल्डन कलर में वायर ली है, ये आपको ईज़िली मिल जाएगी कहीं भी और ये महंगी भी नहीं आती है, आपको एक रुपये में एक वायर मिल जाएगी। और एक वायर हमारी लगभग बीस इंच की होती है। ये देखिए, ये हमने इसे यहाँ से ऐसे करके इकट्ठा बांध लिया और यहाँ से हम तार को ऐसे लपेट लेंगे। उसके बाद यहाँ से कट कर देंगे। अब हमें क्या करना है, हमें इसे साइड से कट करना है। ये देखिए गाइस, हमने कट कर दिया। अब हम इसे अच्छी सी शेप दे देंगे, तो राउंड शेप दे देनी है हमें दोनों साइड से।
ये देखिए गाइस, ये हो गया। अब हम इसमें से कट करेंगे। ये देखिए, ये हमने कट किया। ये दोनों फैला लेते हैं और इसके बीच में हम ऐसे ले जाएंगे और यहाँ पे ऐसे करके हम इसे चिपका देंगे। हम इसे यहाँ पे ग्लूगन की हेल्प से चिपका रहे हैं। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे फैब्रिक ग्लू की हेल्प से चिपका के छोड़ सकते हैं। अगर आपके पास फैब्रिक ग्लू या ग्लूगन नहीं है तो यहाँ पे आप सुई धागे का यूज़ करके इसे सिल भी सकते हैं। तो चलिए हम इसे चिपका लेते हैं। ये देखिए गाइस, हमने यहाँ पे चिपका लिया। अब हमने इसमें से एक मोती ली है, इसे हम यहाँ पे ऐसे करके लगाएंगे। यहाँ से हमें ऐसे करके राउंड कर लेनी है, जिससे यहीं पे ये देखिए सेट हो जाएगी। ये देखिए ये लग गई है। सेम इसी तरह हम इधर भी लगा लेंगे। चलिए लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। ये देखिए गाइस, हमने सभी पीसेस बना लिए हैं। अब इसके ऊपर हम इसे ग्लूगन की हेल्प से चिपका रहे हैं। अगर आपके पास ग्लूगन नहीं है तो आप इसे सुई धागे से सिल लें। ये देखिए गाइस, हमने यहाँ पे इसे चिपका लिया है। अब ये साइड साइड से मुझे थोड़ा खाली लग रहा है, इसलिए मैंने यहाँ पे ये देखिए ऐसी लेस ली है पिंक कलर में। ये देखिए कैसी है। तो हम इसका यूज़ करेंगे। हम इसे उल्टी साइड से लगाएंगे। ये देखिए हमें कैसे लगाना है। ये वाली जो लेस है ये हमारी ढक जानी चाहिए, मतलब बस ये फर जो निकला है वही हमारा राइट साइड से दिखना चाहिए। ये देखिए ऐसे करके ये सिर्फ हमारा ऐसे फर दिखना चाहिए, ये हमारी पूरी लेस नहीं दिखेगी, इसलिए हम इसे पीछे से लगाएंगे ऐसे करके। हम इसे ग्लूगन की हेल्प से चिपकाएंगे। तो चलिए चिपका लेते हैं। ये देखिए गाइस, हमने यहाँ पे चिपका लिया है। अब हम यहाँ पे दो डोरी लगा लेंगे तो ये नीचे का घेर बन के हमारा कंप्लीट है। तो चलिए अब हम चोली बनाना देखते हैं।
ये देखिए, हमें उनको यहाँ पे ऐसे करके लपेट लेना है इसके ऊपर। इसे भी कवर कर देना है एकदम अच्छे से। ये देखिए, यहाँ पे हम ऐसे लपेट देंगे। ऐसे करके हम इसे पूरे पे लपेट लेते हैं। तो चलिए लपेट लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए गाइस, हमने लपेट लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर भी हमें लेस लगानी है। हम ये पिंक वाली लेस लगाएंगे जैसे हमने अपने ड्रेस पे लगाई है। सबसे पहले तो देखिए दोनों साइड से आप सिल लें और सिलने के बाद लेस को यहाँ से रखेंगे और ऐसे करके हम सिलाई लगा लेंगे। एक साइड से हम ऐसे लेस लगा लेंगे और इसकी दूसरी साइड ये देखिए इसकी एक लाइन हम कट करके यहाँ से ऐसे चिपका लेंगे। तो चलिए हम इतना काम कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए गाइस, हमने इतना तैयार कर लिया। यहाँ से ये पिंक वाली लेस लगा ली और यहाँ ये वाली लेस लगा ली। अब हमें यहाँ पे कुछ ग्रीन टच भी देना है, तो हमने यहाँ पे ये ग्रीन कलर वाला ऊन लिया है। हम क्या करेंगे, ये देखिए इसे थोड़ा सा लंबा दो तीन बार ऐसे फोल्ड कर लेंगे। ये सिंगल अगर करेंगे तो हमने छः बार किया है। और देखिए पहले हम यहाँ ग्लू लगा देते हैं और अब हम क्या करेंगे, इसे हम ऐसे लपेट लेंगे। ये देखिए, और ऐसे लपेटने के बाद ये हमने जहाँ ग्लू लगाया है वहाँ पे इसे ऐसे रख के और प्रेस कर लेंगे। ये हमारा ग्रीन टच भी आ गया। अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे करेंगे और इसमें से हम हाफ कट कर लेना है यहाँ। ये देखिए गाइस, हमने हाफ कट कर लिया। यहाँ से ऐसे रखेंगे और दोनों को यहाँ से देखिए लगभग हम हाफ इंच तक इकट्ठा सिल लेंगे और यहाँ पे हम एक डोरी लगा देंगे। तो चलिए हम इतना काम कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए गाइस, हमने यहाँ पे चोली पे एक डोरी भी लगा दी और यहाँ पे सिल भी दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे देखिए पीछे से मोड़ेंगे और इधर ये दोनों कंधे से आ जाएगा गोपाल जी के, और उसके बाद हम यहाँ डोरी की हेल्प से ऐसे करके और बांध लेंगे। ये बहुत अच्छे से फिट आएगी कान्हा जी को और ये देखिए हमारे ड्रेस के साथ भी ये बहुत अच्छे से जा रही है। तो आपने देखा इसे बनाना कितना इजी था। इसे भी बनाना बहुत इजी है और इसे भी बनाना बहुत इजी है। हमने बहुत ही सिंपल वे में आपको बताया है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको। So thank you friends, thank for watching.